हेग गैज देखो ये तो हमें मानना पड़ेगा कि फॉरेन इन्वेस्टर ने इंडिया से बहुत जादा माल बेचा है और लगबग दो लाग या धाई लाग करोड का माल उन्होंने बेच दिया है इंडियन मार्केट से इसके कारण भी सेलिंग प्रेसर जादा मतलब हाई हो चुका है जिसके कराण सबीलो को माल बेचघ रहे हैं और जाद द लोगों को नुकसान हो रहा है तो यहां पर क्या होता है कि कि समान कोई सामान करता रा और आपको रिटन कर देता है ले जरू को होगा अैसी तो रिटन करेगा नहीं है हालां कि वह चाये उसको लेकिन पडि तो return कर रहा है लेकिन वो चाहिए क्योंकि stock market में profit मिलता और profit सबको चाहिए होता लेकिन फिर भी कुछ लोग आपका share बेच दे रहे हैं इससे क्या होता कि उस company का value थोड़ा कम हो जाता जब सारा माल बेचने लगते हैं तो क्या होता कि भई उनके godown में माल पड़ा-पड़ा स देखा 4-5 stock में मतलब 4-5 stock में foreign investor जो है धीरे-धीरे-धीरे करके माल खरीद रहे हैं मैंने सोचा उसके बारे में आपको जनकारी दूँ information दूँ awareness दूँ यहाँ पर कि अब वो लोग sell छोड़के buy करने की कोशिस कर रहे हैं आप देखेगा यहाँ पर यह है FII यह देख top holding जो यह superstar लोगा है क्योंकि देखो यह superstar इस वज़े से हैं क्योंकि इनका जो portfolio होता वो बहुत बड़ा होता है बहुत बड़ा का मतलब 2000 करोड 5000 करोड दस जार करोड 20,000 करोड 50,000 करोड मतलब यह बड़े player हैं यह market की रुख को बदल सकते हैं market में जो हवा चलता है उसको य किन का है उपर में देखेगा तो यह foreign वालों का है हम आप नहीं इंडिविजबल का देख रहे हैं नहीं institutional का देख रहे हैं foreign वालों को देख रहे हैं सबसे पहला स्टॉक जहां पर सबसे ज़्यादा इन्होंने investment किया है अभी अभी धीरे-धी मान खरीद रहे है पौनी बढ़ा रहे हैं अब इस company के बारे में जान लेते हैं पौनी सुगर के बारे में पहले यह है लंबे समय में इसने 2700% का रिटन दे रहा है पिछले 6 मेने से यह stock up and down है लेकिन गिरा नहीं है एक साल का data देख लेते हैं तो एक साल से यह stock ठीक है okay है नुकसान तो नहीं दिया जब भी उपर जाता है और गिरता है तो फिर बहुत तेज भागता फिर उपर से नीचे आता है फिर तेज भागता फिर उपर से नीचे आएगा फिर कभी-कभी तेज भागता सेम स्ट्रेजी यहां पर भी आपको देखने को मिला देख सकते हैं तेज भागा अब यहां से ये स्टॉक तेज भागने के फिराक में होगा टेक्निकली चार्ट पिटन बताता है यहां पर इसे कंपनी में ने उन्हें इन्वेस्ट किया है कि हमने कभी सोचा भी नहीं होगा कंपनी का मार्केट कैप देखिए 194 करोड का इतना छोटा सा कंपनी में कौन इन्वेस्टमेंट करता है भाई बताइए इतना छोटा मतलब बहुत छोटा है आप रिलाइंस खरीदेते हो मतलब पता है क्या है क्या खरीद रहे हो आप क्या चीज है वो 20 लाग करोड का मार्केट कैप वाला कंपनी है आप उस कंप रुपे की कंपणी है रिलाइंस इंडेस्टी और यह केवल 200 रुपे की कंपणी है आप इतना समझ सकते हैं तो बैए 20 लाख रुपे है और 200 रुपे में फर्क होता है न फॉरेन वाले नों ऐसे कंपणी में इंवेस्टमेंट किया है यहां पर और देखेगा बैए बुक वैल 1.78% तो ऐसे कंपणी में वो इंवेस्ट करते हैं और बताने के लिए तो बहुत सारी चीज़े हैं देखे सुगर के लिए कंपणी काम करती है 86% revenue सुगर से आता है 14% revenue इनका जो है पावर से आता है थनौली के लिए भी बहुत जोर सोर से काम कर रहे हैं मैंने आपको बता है ना foreign investor ने अगर कहीं पे हाँ डाला है ना तो याद रखे कि foreign investor एक बहुत बड़े player होते है ना वो मतलब फालतू चीजों में कभी हाथ लगाते ही नहीं है फालतू चीजों का मतलब यह नहीं है कि सस्ती चीज़े ऐसा नहीं होता वो ना मतलब अच्छे चीजों में यह लगाते हैं मतलब पैसा लगाते है डेट-free company पोनी अब हम देखेंगे स्पंधना अब यहां पर इन्होंने 8.8% तक का investment करना स्टार्ट कर दिया मतलब investment मतलब खरीदारी करना स्टार्ट कर दिया हम वही चीज़ देख रहे हैं देख लिए फर्स्ट हमने यह देखा था आप सकेंडम यह देखेंगे स्पंधना एक finance एक क मोटर्स के पास है कुछ 13% के आज बाज जो इन्होंने pledge भी कर रखा है company finance sector में काम कर रही है तो यह company में भी उन्होंने बड़ा पैसा लगाया है इस company का market के अब 2000 करोड का है तो यह चोटी company नहीं है लेकिन हाँ यह company जो है ओके ओके थोड़ी बड़ी company है लोगोंने काफी 90% से ज्यादा गिरा हुआ है all time low पे चल रहा है मतलब यह company इतना ज्यादा गिरावट हो चुका देख रहे हूं इतना ज्यादा गिरावट हो चुका मतलब 300 रुपा का share केवल 12 रुपे के बाजियो में मिला इस talk की कहानी सुनोंगे आप भाई यह company मैं आपको बता दूं बह तो पहले इनके पास 9% है इस quarter में एक मिनट सही तरीके से दिखाता हूं मार्च में मार्च में परमोटर्स ने देखिया यहाँ पर अपनी हिस्तेतारी बढ़ाई है और इसको 16% कर लिया गया है पिछले quarter के मुकाबली अगर आप देखोगे तो तो परमोटर्स ने ओके है ल लास्ट वर्किंग डे में भी गिरा है याद रखे टेक्स्टाइल सेक्टर के लिए कंपनी काम करती है और 63 करोड का मार्केट के अपर यह कंपनी कंपनी नहीं है 63 करोड मतलब यह कंपनी आपका पैसा 5000 गुना भी कर सकती है और यह कंपनी आपका पैसा 0 भी कर सकती है यह ए गृपनि के पास δेट ठो भाई इनके पास डेट ही जाए डेट जो कि आपको बताए जारा 78 क्रोड का देख लिए 78 क्रोड का और इसका कमपनी का मार्केट के बढ़ देखिया थो कितना का है तो 63-30 करोड का है बहुत बड़ा डीफरेंस यह आपर आपको देखनी को मिलड़ा इतने छोटे company में investment करने का मतलब क्या फाइदा है या फिर क्या purpose है foreign investor का नहीं पता लेकिन देखिए मैं आपको खरीदने के लिए नहीं बोलना हूँ जानकारी बिल्कुल गलत मैं आपको नहीं दूँगा मैंने thumbnail पर लिक रखा है कि foreign वाले कहाई invest कर रहे हैं वह मैं आपको बता रहा हूं याद रखेगा रतन टाटा जी ने किसी अगर माल लेते हैं 5000 करोड की company को अगर उसने खरीद लिया इसका मतलब यह नहीं है मैंने आपको बताया तो आपको भी 5000 करोड की company को खरीदना है माल लेते हैं किसी ने किसी ने बहुत बड़ा मतलब माल लेते हैं उसने बहुत बड़ा building खड़ा कर लिया माल लेते 500 करोड में एक building खड़ा कर लिया तो क्या आप भी खड़ा कर सकते हो ने जनकारी लेना अलग चीज होता है और करके दिखाना अलग चीज होता जो हमें नह पर इन्हों ने 5.7% के बाजू में इन्हों ने खरीता है देखो अलुवालिया कॉंटक्ट के ऊपर मैंने बहुत-बहुत सारे वीडियो बना के बताया है अच्छा स्टॉक है मैं सपोर्ट करूँगा इसको और यह अभी थोड़ा बहुत गिर रहा लेकिन मैं आपको बलूँ यह और अगर आप अपना स्टॉक मार्केट में डिमिट अकाउंड ऑपन करना चाहते हैं स्टॉक मारकेट में अप नए है तो आप अपना डिमिट अकाउंड बेलकुल फ्री डिलेवरेय चार्जर्जर फ्री कि व्लीट्वांूं तुन रुपिस लगता वह भी इंट्रेय म डिस्क्रिप्शन में लिंक एमेंटों में जाके अपना डिमेंट अकाउंट वगरा उपन कर सकते हैं